अधर्णिय स्भापती जी आपने वक्ताओं के लिए काफी सिमाय बांदी है मेरी कोशिस रहेगी उन सिमाओं का पालन करते हुए अपने भावनाओं को भीवगत करो वस्थ हमारे हाँ विजाय समारम तो है है जा रहे है साथी लेकि जैसे बंगाली में कहते है आमी आश्ची या गुजराति में कहते है आव जो come again प्रकारत हम तो यह ही चाहेंगे come again टाकि जसा सभापती जी ने कहा कि इतने इतने अनुभव दिन के साथ जुड़े हुए है पाटम, चाटम, तइंटम इतने समाई से याने एक बहुत बड़ी मात्रा में अनुभव का संपूठ हमारे इन सभी महानुभव के पास है और कभी-कभी ज्यान से ज़्यादा अनुभव की ताकत होती है अकेडेमिक नालेज की कभी-कभी बहुत सीमाई होती है उस सेमिनार में काम आता है लेकिन अनुभव से जो प्राप्त हुआ होता है ऐसे अनुभवी साथी सदन से जाते हैं तो बहुत बड़ी कमी सदन को होती है राष्ट को होती है आने वाली पीडियों के लिए जो दिर्णे होने वाले है उसमें कुछ कमी रह जाती है और इसलिए जब अनुभवी लोग जाते हैं उनके लिए हैं बहुत कहा जाएगा लेकिन जब अनुभवी नहीं यहां है तक जो है उनकी जिम्मवारी जरा और बढ़ जाती है वो जो अनुभव की गाता यहां छोड़ के गए हैं जो बाकी हां रहने वाले हैं उनको उसको आगे बढ़ाना होता है और जब वो आगे बढ़ाते हैं तो सदन की ताकत को कभी कमी महसूस नहीं होती है और मुझे विश्वास है कि आप जो साथी आज बिदाय लेने वाले हैं उनसे हम जो सभी सिखे हैं आज हम भी संकल्ब करें उसमें से जो भी उत्तम है जो स्रेश्ट है उसको हम आगे बढ़ाने में इस सदन की पवित्र जगा का जरूर हम उप्योग करेंगे और ताकि हम इस चार दिवारों के बीच पर बिताते हैं हिंदुस्तान के हर कोने की भावना वो का है प्रतिमिम अभीव्यक्ति बेदना उमं सब कुछ यहां पर एक प्रभा बहता रहता है और उस प्रभा को हम भी अनुभाव करते रहते हैं लेकिन कभी हमको लगता हुआ कि मैंने इस सदन में बहुत कुछ कॉंटिब्यूट किया बहुत सचाई है लेकिन साथ साथ इस सदन ने भी हमारे जीवन में बहुत कुछ कॉंटिब्यूट किया हम सदन को दे करके जाते हैं उससे ज्यादा सदन से ले करके जाते हैं क्योंकि भारत क विवित्यताओं से भरी हुई सामाजिक व्यवस्ताओं से अने प्रकार के उताव चड़ावाली व्यवस्ताओं से निकली हुई चीजे उसको हम प्रति दिन अनुभव करते हैं सब्सक्राइब में और इसलिए माज यही कहूंगा कि भले हम इन चार दिवारों से निकल रहे है लेकिन इस अनुभव को राश के सरवत्तम हित के लिए चारों दिशाओं में ले जाएं चारों दिवारों में पाया हुआ चारों दिशाओं में ले जाएं यह हम सब का संकल्प रहे और हमारी ये भी कोशिश रहे कि सदन में अपने कालखन में जो महतोपून चीजे हमने कॉंट्रिबूट की है जिसने देश को शेप दिया देश की दिशा को मोड़ा है मैं चाहूंगा उन समृतियों को आप कहीं न कहीं शर्दबर्द करें कहीं कहीं लिखें ताकि कभी न कभी वो आने वाली पीडियों को रेफरंस के रुप में काम आएगी कहीं पर भी हम बैठे हो यहां हो यहां हो लेकिन हर एक ने अपने तरीके से कुछन कुछ ऐसा कॉंट्रिबूशन किया होगा जिसने देश को दिशा दिने में बहुत बड़ी भूमी का आधा की इसको अगर हम संग्रहित करेंगे मैं समझता हूँ कि कि आज़ादी का अमर्त महुत सभर है कि आज़ादी के 75 साल हुई है हमारे महापुरुशों ने देश के लिए बहुत कुछ दिया अब देनी की जिम्मेवारी हमारी है हम यहां से उस भाव को ले करके क्योंकि अब थोड़ा समय ज़्यादा होगा हमारे पास जब यहां से जा रहे हैं तो सभापते जी का बंधन भी नहीं होगा तो आप बड़े खुले मद से एक बड़े मंच पर जा करके आज हादी के अमर्त महुत सव इस महामूले परव को माध्यम बना करके आने वाली पीडियों को कैसे प्रेरिद कर सकते हैं उसमें अगर आपका योगदान रहेगा मैं समयता हूँ देश को बहुत बड़ी टाकत मिलेगी बहुत बड़ा लाब मिलेगा मैं सभी साथियों को मैं इंडिविजली उलेख नहीं कर रहा हूँ आपकी जो अच्छी बाते हैं उसको मैं जुरू नोटिस करता हूँ मैं फिर एक बार आप सबको बहुत बहुत शुप कामना है देता हूँ धनिवाद यूपे और देश दुनिया की तमाम ताज़ातरीन ख़बरों के लिए गूगल प्लेश टोर से आज ही डाउनलोड करें हमारा तेजी से उभरता न्यूज जैप डेली इंसाइडर